और चले एक और बड़ी खबर आप तक भुपाल सही पहुशादी जहाँ पर राजसानी भुपाल में लगातार डेंगू के मरीज मिल रही है घनी आबादी वाले इलाकों में डेंगू की संख्या लगातार बढ़ती चारी है दस मेंसे दस दिनों में ही पंद्रा से जादा मरीज अभी तक मिल चुके है दो नए मरीज और भी बिले है भुपाल में लगातार डेंगू का मामला बढ़ता ही जा रहा है कई डेंगू के मरीज जाये दिन सामने आते रहते हैं डेंगू मरीजों की संख्या 565 तक बहुत चुकी है रासानी मुपाल में लगाता डेंगू के मामले बढ़ते ही जा रही है घनी आवादी वाले लाकों में डेंगू मरीजों की संख्या बढ़ते ही जा रही है 10 दिनों में ही 15 से जादा मरीज अभी तक डिंगू की मिल चुके है पुपाल में डिंगू का प्रकूप लगातार जारी है डिंगू के अभी तक 565 मां में सामें आ चुके हैं लगातार आए दिन डिंगू के मरीजों की संख्या बढ़ी रही है गरिया वादी वाले लाकों में डेंगो की संखिया और भी जादा देखी जारी है 10 दिनों में ही 15 से ज़्यादा डेंगो के मरेज अभी तक मिल चुके हैं और सी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारी सहिंय योगी अंजली सिंग हमारे सर्च जुड़ चुकी है ऐस्माराज आध़ती हैं जो लगगदार डैंगु के मामले रोजाना सामने आ रहे हैं वहीं जो हमारिद। ब्रदी हो रही एगर अभी बात करें तो पिछले 15 दिन अधक्र से 10 दिन की बास करें ने ने थे की बात करें तो 15 से ज़ादा नए नरीज वो मिले हैं उड इसमें अगर बात करें तो दो नए मरीज हालीब Çağdanabad और अश्वाग इुरा वहाझ बलाके जे इसके प्रती दिन जो है विल्कुल अंजली तो लगाता डेंगू के मरीजों की संख्या यहां पर बढ़ती ही जा रही है स्वास्तव भाग की और से लगातार अलर्ट जारी किया जा रहा तब आम जानकारी के लिए बहुत शुक्री आजली आपका